ओम नमः शिवाय। दोस्तों, डीएनए एस्ट्रोलॉजी में जिसके ऊपर भी मर्क्यूरी कार्मिक रजिस्ट्री हो, यानी बुध कार्मिक रजिस्ट्री हो, वह व्यक्ति एक विचार का, चिंतन का विषय बन जाता है। लोग उसके बारे में पढ़ना चाहते हैं, उसके बारे में समझना चाहते हैं, उस पर एक ट्रैक रखते हैं, उसका एक रिकॉर्ड रखते हैं, because Mercury is record keeping और बुक कीपिंग। लोग उसकी बातें समझना चाहते हैं। Whatever Mercury karma person says it becomes a hype. Okay. और राहु, राहु कर्मा की यदि बात करें तो Rahu is past history, whatever has happened in the past is it's Rahu. अब किसी व्यक्ति के कुंडली में राहु कर्मा रजिस्ट्री और बुध कर्मा रजिस्ट्री ये दोनों रहा तो व्यक्ति के मृत्यु के पर्य, मृत्यु के बाद भी जो है लोग उसे पढ़ते हैं, उसकी बातों पर you know विचार करते हैं, एक आ, उसके बारे में एक खंगाला जाता है इतिहास। तो आज हम बात कर रहे हैं भगवान कृष्ण की। कृष्ण जिनका जन्म वृषभ राशि और वृषभ लग्न में, चंद्र राशि उनकी वृषभ थी और रोहिणी नक्षत्र में जन्म लेते हैं। According to DNA astrology Rohini nakshatra has Mercury karma और बुध कार्मिक रजिस्ट्री, और उनका जो लग्न का मालिक है शुक्र, वह गया है पुष्य नक्षत्र में, which has Rahu karma registry. अब भगवान कृष्ण में Budh karma, high density Mercury karma, Rohini nakshatra is the starting point of Mercury karma, hence it has high densified Mercury karma. उनका मर्क्यूरी कर्मा और राहु कर्मा बड़ा ही स्ट्रांग रहा। अब ये प्रमाण हम देख सकते हैं कि विविध क्षेत्र आप देख सकते हैं जहां भगवान कृष्ण का रेफरेंस दिया जाता है, जहां उनके बारे में पढ़ा जाता है, उनकी बताई हुई बातों के बारे में लोग जानना चाहते हैं। उन्होंने जिस स्थल पे जन्म लिया था वह जगह, वह जगह, वह स्थान, वह जा जा के वृंदावन में देखना चाहते हैं। वो जेल जहां पे जन्म लिया था उन्होंने, वह एक आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी का एक बड़ा सेंटर है, गढ़ है। इसके अलावा आप देख सकते हैं, हम बात करें न्याय व्यवस्था लॉ की, तो कोर्ट कचहरी में गीता, गीता पर हाथ रखकर जो है शपथ दी जाती है। गीत, Gita is nothing but a discourse between Lord Krishna and Arjun. वहां पे गीता का जिक्र, थियोलॉस, थियोसॉफिकल साइंसेस, फिलोसॉफिकल साइंसेस में कृष्ण के नीतियों की, कृष्ण के बातों की चर्चा की जाती है। कवियों के, गायकों के चर्चा का विषय तो शुरू से है। कई सारी कविताएं अनादिकाल से, रसखान जैसे महाकवि हो या प्रेजेंट डे में भी कई कवि जो है उनके बारे में रचनाएं गढ़ते हैं। इसके अलावा जो है गायक, गायन में if we talk about even Bollywood songs और we talk about bhajans and all, Lord Krishna is the centre of limelight.
इसके अलावा हम और भी देख सकते हैं, बच्चे हों चाहे बूढ़े हों, भागवत कथा जहाँ होती है, भागवत कथा बड़े ही प्रचलित आजकल कथाकार हैं, अनिरुद्धाचार्य हैं, जया किशोरी जी हैं, देवकी नंदन ठाकुर जी, उनकी कथाएँ सुनने, कथा मतलब जो है वो भगवान कृष्ण की वो कथाएँ सुनने हजारों लाखों लोग आते हैं। इसके अलावा कहीं भी कोई भी भागवत कथा का पठन करे, पोथी खोलकर बैठ जाए, उसे सुनने, ग्रंथ खोलकर बैठ जाए, उसे सुनने के लिए भीड़ जमा हो जाती है। या हम बात करें जैसे बच्चे जो है, बच्चे फैंसी ड्रेस कंपटीशन में भगवान कृष्ण बनना चाहते हैं। अब ये जो बच्चे भगवान कृष्ण का रूप धारण करते हैं, उनके साथ फोटो सेल्फी खिंचाने के लिए कई भीड़। तो जहां भी भगवान कृष्ण का नाम आता है वहां आप देखेंगे मर्क्यूरी और राहु कार्मिक रजिस्ट्री, मतलब वह वो नेचर नेचुरल फोर्स है भगवान कृष्ण के ऊपर कि उनके देह त्याग करने के बाद भी जो है वे पढ़े जाएंगे, उन, उन उनकी बातें, उनकी बातों का अमल। दुनिया का सबसे हाईली सोल्ड जो ग्रंथ है, जो पुस्तक है, it is Bhagavad Gita. इसकी billions and trillions of copies across the globe Bhagavad Gita की you know लोगों ने परचेज की है। या अनेकों क्षेत्रों में आप देख सकते हैं, आप हिस्टोरिकल इसकी बात करें, आर्ट की बात करें, जैसे इवन आर्किटेक्चर, जो कृष्ण के पुराने के ज़माने के स्ट्रक्चर्स, कृष्ण काल के जो स्ट्रक्चर्स थे, जो चाहे वह वृंदावन में हो चाहे वह द्वारिका में हो, आज दिन तक उसका शोध करने जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वह जाते हैं। और इवन स्ट्रक्चरल इंटीरियर डिज़ाइंस में कुछ कई आप ऐसे थीम देख सकते हैं जहाँ कोई बांसुरी के थीम को या लॉर्ड कृष्णा मोर पंख आदि के थीम को, शंख के थीम को जो है ग्लोरीफाई किया गया हो। या जो संवाद है, जैसे बताया भगवत गीता का जो संवाद है वह आज दिन तक बड़े ही जैसे जो प्रख्यात हों, प्रतांड पंडित हों, या जो डिबेट करें, जो तर्कशास्त्र करें, वो भगवत गीता के भगवान कृष्ण के रेफरेंस देते हैं। तो जैसे मैं बताया, it is a natural force on Lord Krishna that even after his life ends, means the physical life ends, he will be, you know, he will be the center of limelight. People will study about him, people will investigate about him. And not only it's limited to India, it's across the world. आप देख सकते हैं बी बीबीसी हो, आ, ये डिस्कवरी चैनल हो, हिस्ट्री चैनल हो, सब ने आके जो है द्वारिका, जगन्नाथ, वृंदावन ऐसे क्षेत्रों पे अनेकों अनेक शोध किए हैं। तो यहाँ आप इवन फूड इंडस्ट्री में देख सकते हैं, कई डेयरी इंडस्ट्री जो जो बड़े टैंकर जिनमें दूध वगैरह कैरी किया जाता है उसमें भगवान कृष्ण के कई डेयरी प्रोडक्ट्स के जैसे नाम रखे जाते हैं, महानंदा, गोवर्धन, गोकुल, कृष्ण भगवान के नाम पे। इस्कॉन जो संस्था है उन्हें विश्व भर में जो है बड़े मठ मंदिर आदि जो है भगवान कृष्ण के खड़े कर दिए। तो जैसे बताया कि it is a natural force of Mercury and Rahu karma. अब एक विचित्र चीज आपके सामने रखने जा रहा हूं। कई लोग आते हैं हमारे पास जिनकी ये शिकायत होती है कि काम ठीक से नहीं चल रहा है, क्लाइंट का फ्लो नहीं आ रहा है, you know लोग आ नहीं रहे, उनका काम नोटिस नहीं किया जा रहा है, ये एक शिकायत होती है। अब एक विचित्र रेमेडी आपको बताने जा रहा हूं, ये यूनिवर्सली सबके लिए काम करेगा, बट पर्टिकुलरली अगर आपके ऊपर मर्क्यूरी या राहु कार्मिक रजिस्ट्री आपके स्वयं के ऊपर हो या आपका प्रोफेशन ये दो चीज़ों से गवर्न होता हो, यानी आपका प्रोफेशन में कुछ रिकॉर्ड कीपिंग, कुछ अकाउंट्स का काम, कुछ बुक कीपिंग, कुछ बुक्स का काम, कुछ you know astrology का काम हो सकता है, या आप देख सकते हैं कि इवन एस्ट्रोलॉजी में हम कोई एस्ट्रोलॉजर बनता है, कोई एस्ट्रोलॉजर सीख कुंडली पढ़ना सीखता है तो उस पहली जो कुंडली उसे दिखाई जाती है वो भगवान कृष्ण की दिखाई जाती है। तो एस्ट्रोलॉजी का काम हो सकता है, चाहे आ, ये, ये, ये मर्क्यूरी से कोई भी काम, anything to with book keeping, record keeping, videography, cinematography, photography, anything, और Rahu karmic registry profession, transport, chemical, textile, ये सब आपके प्रोफेशन हो या गवर्नमेंट जॉब्स। आप जहां पे कार्य करते हैं अपने डेस्क पे, वर्क डेस्क पे, अपने पीछे वाली दीवार पे भगवान कृष्ण का तस्वीर रख दीजिए। तस्वीर रख सकते हैं, भगवत गीता का कोई श्लोक रख सकते हैं, भगवत गीता का किताब रख सकते हैं, या कोई जैसे बताया श्लोक मंत्र आदि जो है फ्रेम करा के रख सकते हैं। भगवान कृष्ण के इतिहास से कोई रेफरेंस लेके, कोई उनका प्रमाण लेके, कुछ जैसे जाने को लीलाएं कर रहे हैं, विलास लीला कर रहे हैं, रास लीला कर रहे हैं, यशोदा को कुछ विराट स्वरूप दिखा रहे हैं, अर्जुन को विराट स्वरूप दिखा रहे हैं, कुछ कुछ भी कोई भी लीला करते हुए ऐसी तस्वीर आप भगवान कृष्ण की रख दें। आप देखेंगे इमीडिएटली आप जो कार्य करेंगे वो अचानक से नोटिस में आएगा, लोग एक्नॉलेज करेंगे आपके काम, क्योंकि जैसे बताया भगवान कृष्ण के ऊपर वो कार्मिक रजिस्ट्री है कि उनके देह त्यागने के बाद भी लोग उन्हीं की चर्चा करें। अब आप उनको आधार में रख के, उनको सेंटर में रख के अपना कार्य सीधा सीध रहे हैं, साध रहे हैं। भगवान कृष्ण भी एक बड़े ही विलक्षण बुद्धि वाले थे, तो उन बुद्धि वाले व्यक्ति के साथ आप और ज़्यादा बुद्धि चला रहे हैं और उन, उनको आ, आ, आगे रख के आप अपना कार्य साध रहे हैं। तो आप देखेंगे आपके काम में आपको सफलता मिलेगी, आपका काम नोटिस किया जाएगा और आपका जो प्रख्याति है, जो फेम है, वह लाखों और करोड़ों लोग में फैलने लगेगा। तो एक भगवान कृष्ण के एक श्लोक को ही पढ़ के हम इस वाणी को विराम देते कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मा ने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। यदि आप अपनी जन्म पत्रिका दिखाना चाहते हैं, अच्छे क्वालिटी के जेम स्टोन्स चाहते हैं या पूजा पाठ आदि कोई शुभ मांगलिक कार्य करवाना चाहते हैं तो संपर्क करें हमारे Maharishii Astrological Centre पर। मेरा नंबर है nine five zero three five nine six seven six one. Thanks a lot.